अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं Electric Online। अच्छा जी, ये एक्सटेंशन एक आई हुई है मेरे पास और इसका इशू क्या आ रहा है, इसकी वजह क्या आ रही है, हमारे पास कस्टमर आए हैं, वो कह रहे हैं भाई जैसे ही इसका जो ये स्विच है ये हम सॉकेट में लगाते हैं तो ये पटाखा मारती है, पटाखा बजता है, ठीक है, और ब्रेकर भी ट्रिप कर जाता है। तो भाई इसकी एक छोटी सी प्रॉब्लम होती है, छोटी सी वजह होती है, मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ शेयर कर लूँ, छोटी सी वीडियो है तो भाई लाइक वगैरह लाजमी से कर दीजिएगा। अच्छा ये क्या प्रॉब्लम है, इसको मैं अभी देखना सीरीज़ के साथ लगाऊंगा तो इसको जैसे ही मैं ये देखें थोड़ा सा मूव कर रहा हूँ तो ये सीरीज़ का, ये देखें जी सीरीज़ वाला बल्ब जो है ये ऑन हो रहा है। ये देखें जैसे मैं इसको मूव कर रहा हूँ, यानी कि ये कहीं ना कहीं से अंदर से ये जुड़ी हुई है इसकी वायर। सबसे पहले तो ये जो स्विच है ये भी शॉर्ट हो सकता है या अंदर से ही शॉर्ट हो सकती है। तो मैं इसको यहाँ पे खोलता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। तो देखें जनाब, ये मैंने ओपन कर ली है, इसको पेज जितने भी लगे थे खोल लिए। तो ये देखें जी अंदर से क्या हाल है जी, क्यों ना वो जो पटाखा मारे। ये देखें जी ये वाला हिस्सा बिल्कुल ब्लैक हो गया और यहाँ से ये सारी वायर जुड़ रही है आपस में, ये आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे देखें इसके वाली तार इसके साथ जुड़ रही है, यानी कि अंदर से ये जॉइंट हो चुका है। ये खींचने की वजह से हो सकता है। ये देखें इन्होंने डायरेक्ट लगाई हुई थी, इसके अंदर नहीं दिया। तो भाई ये पेज के अंदर लाजमी से तार को दिया करें ताकि किसी भी किस्म से कोई प्रॉब्लम ना आए, इसकी जो ग्रिप बनी रहे, ताकि खिंचाव ना पड़े। ये मैं आपको अक्सर वीडियो में से बता चुका हूँ। तो भाई ये अभी हम इसको ग्रिप भी देंगे और तार को नए सिरे से लगाएंगे। अगर आपके पास कोई ऐसी extension wire है या बोर्ड है, उसका प्रॉब्लम बन गया, शॉर्ट हो रही है, तो भैया आपने, आपके पास बोर्ड है या एक्सटेंशन है, उसको खोल कर लाजमी से देख लेना है। तो या तो वो स्विच की प्रॉब्लम होगी, तार शॉर्ट हो सकती है, या फिर ये जो आपके सामने एक प्रॉब्लम नज़र आ रही है अभी आपको, ये हो सकती है। तो अभी इसको कट करके नए सिरे से छील के वापस लगाता हूँ, उसको एक ग्रिप के अंदर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो देखें जनाब, यहाँ से मैंने इसको बिल्कुल ओके कर दिया है। ये देखें जी, यहाँ से भी इसकी वायर लगा दी है और यहाँ से भी लगा दी है, दोनों की तरफ ग्रिप कर गई है, ठीक है। और दूसरी चीज़ जो बड़ी चीज़ लाजमी करनी है आपने, इसकी ग्रिप के अंदर मैंने वायर दे दी है। आप जितनी मर्जी खींच लग जाए इसको, यहाँ से ये तार नहीं निकलेगी और ये ख़राब भी नहीं होगी। तो भाई ये छोटी सी वीडियो थी, मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ ये शेयर कर लूँ ताकि आप दोस्तों को किसी भी किस्म का कोई भी मसला ना आए एक्सटेंशन से रिलेटेड। वीडियो अच्छी लगी, समझ में आई तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे अगर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।